हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज का जो हमारा टॉपिक है उसमें हम देखेंगे कि were there rulers in this cities, यानी हम जो इंडस वैली सिविलाइजेशन की बात कर रहे हैं, सो वहाँ पर वो जो हमारा जो इंडस वैली जो सिविलाइजेशन था वो क्या था, वेल प्लान्ड जो सिटीज़ था, जो रोड्स हैं वो एक दूसरे को स्ट्रेट पर कट करते थे। देन वहाँ पर जो वाल्ड सिटिडल था, वेल मेंटेन ड्रेनेज सिस्टम था, वेल मेंटेन ग्रेनरी था। सो ये सब इस बेहतर जो व्यवस्था होने के कारण से वहाँ पर हम जो देखेंगे तो एक हाई स्टैंडर्ड ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन, यानी उस समय जो एक बेहतर एडमिनिस्ट्रेशन है रहा होगा, इसकी हम कल्पना जो है वो कर सकते हैं। But unfortunately till the scripts of Indus civilization is disappeared, we can hardly say anything about the nature of government in the Indus cities. यानी कहा जाता है कि अभी तक जो इंडस वैली जो सिविलाइजेशन है उसके जो स्क्रिप्ट्स हैं, उसके जो वहाँ पर जो भी चीज़ें मिली हैं, तो वो जो छपाई है, लिखाई है, उसके बारे में अभी तक किसी ने उसको पढ़ या समझ नहीं पाया है। सो, जिस कारण से वहाँ पर आप देखेंगे तो वहाँ के जो रूलर्स किस टाइप के थे, वहाँ का जो एडमिनिस्ट्रेटिव सेटअप कैसा था, उसके बारे में जो नेचर ऑफ गवर्नमेंट है उसके बारे में अभी तक कुछ पता नहीं चल पाया है। सो, बेहतर सिस्टम होने के साथ ही साथ बेहतर प्लानिंग होने के बाद भी वहाँ के जो रूलर्स हैं, वहाँ का जो सिस्टम किस प्रकार से, एडमिनिस्ट्रेशन किस टाइप का चलता था, उसके बारे में अभी भी प्रॉपर इंफॉर्मेशन नहीं है, क्योंकि वहाँ के जो राइटिंग है, स्क्रिप्ट है, उसको अभी तक कोई अंडरस्टैंड नहीं कर पाया है, उसको किसी ने समझ नहीं पाया है। देन नेक्स्ट आता है कि what did the people eat, यानी वहाँ के जो लोग हैं क्या खाते थे। सो, अब वहाँ पर जो देखें कि number of crops were cultivated, यानी वहाँ पर बहुत सारे जो क्रॉप्स है, फसल है, उसको उगाया जाता था, कल्टीवेशन किया जाता था, जिसमें सेरल्स है like wheat and barley, pulses है, ऑयल सीड्स है लाइक मस्टर्ड एंड सीड्स में है, and millets like bajra, ragi and jowar. यानी डिफरेंट वेराइटीज़ के जो क्रॉप्स है वो ग्रो किए जाते थे, चाहे वो हम जो मोटे अनाज की हम बात करें, चाहे वो दलहन हो जिसे दाल जो है निकाला जाता है, आपके जो तेल निकाल जो सीड्स हैं, तेल निकालने वाले जो बीज हैं, वो सब वहाँ पर उसका प्रोडक्शन किया जाता था, उनका कल्टीवेशन किया जाता था। साथ ही साथ जो मोटे अनाज बाजरा, रागी, ज्वार है, उसका भी प्रोडक्शन वहाँ पर होता था। Remains of this crops have been found from the excavated site. We do not find much evidence of the cultivation of rice. यानी ये जब जो ऊपर में हमने जो स्टडी किए, जो ये जो आपके फसल हैं वो उनके जो सोर्स है वहाँ पर जो खुदाई किए गए तो पता चला। बट एक जो चीज़ है कि उसमें जो एग्जीक्यूटेड जो साइट्स है जहाँ पर खुदाई किया गया, सो वहाँ पर आपके जो राइस है उसके सोर्सेज है वो नहीं मिले हैं कि उस समय राइस का भी प्रोडक्शन होता था, उसका कल्टीवेशन होता था कि नहीं, वो लोग यूज़ करते थे कि नहीं, इसके बारे में इंफॉर्मेशन नहीं मिल पाया है। Then fish, meat, milk, date and fruits were also a part of the diet. यानी वो लोग फिश है, मीट है, मिल्क है, डेट है, फ्रूट्स है, इन सभी का भी अपने जो डाइट्स है, अपने खाने पीने के जो भोजन है उसमें इन सबको शामिल करते थे। देन नेक्स्ट पॉइंट आता है कि what did they where, अब वो क्या पहनते थे, उनका ड्रेसिंग स्टाइल क्या था, वो किस टाइप के जो है ज्वेलरीज है वो पहनते थे। So archaeologist have found evidence of cotton and woven cloth, यानी उस समय जनरली आपके जो कॉटन और वोवन ऊन से जो बनने वाले जो क्लॉथ है उनका यूज करते थे। Spindle made of clay have been found in many sites. Spindles are use to spin cotton threads, यानी आप एक टाइप से हम चरखा की बात करते हैं जिसमें कॉटन को धागे के रूप में पिरोया जाता है। सो, उस टाइप के जो स्पेंडल्स है वो आपके वो जो एग्जीक्यूटेड जो साइड है जहाँ पर खुदाई किया है वहाँ पर मिला है। Then men wore flowing length of cloth while the women wore skirt as can be seen from various figure found in the site. Both the men and women seem to have wrapped a shawl over their shoulder. यानी आपके जो जनरली कहा गया कि जो मेन और वुमेन है दोनों के जो ड्रेसिंग स्टाइल है उसमें डिफरेंस था, बट जनरली जो दोनों है शॉल अपने जो शोल्डर है वहाँ पर शॉल जो रखते थे, आपके जो महिलाएँ हैं वो स्कर्ट पहनती थी और जो मेन है वो फ्लोइंग जो कपड़े हैं उसका यूज करते थे वो। यहाँ पर अब बात किया गया जो अधिकांश जो एग्जीक्यूटेड साइट्स हैं, जो फिगर्स मिले हैं, जो मूर्तियाँ मिली हैं, कुछ चित्र मिले हैं, तो इन सब में इनके जो ड्रेसिंग स्टाइल है उसको बताया गया है। बहुत मेन और जो वुमेन है यानी महिलाएं पुरुष दोनों हैं वो क्या करते थे, ऑर्नामेंट्स यानी जो डिफरेंट जो आभूषण है ऑर्नामेंट्स हैं उनका यूज़ करते थे, चाहे वो किससे गोल्ड से बना हुआ, सिल्वर है, फैनिस है, and beds of semi precious stone like jade, lapis lazuli, carnelian and agate. Bangles, earrings and necklace seem to have been popular. यानी उस टाइम पे जो पीरियड में आप जो देखेंगे तो चाहे वो मेन हो वुमेन हो, दोनों जो है डिफरेंट टाइप के जो ऑर्नामेंट्स हैं यानी आभूषण है उसको वो लोग पहनते थे, यूज़ करते थे। वो गोल्ड से, सिल्वर से या फिर अदर जो है प्रीशियस जो स्टोन्स है उससे बने रहते थे। बैंगल्स, इयरिंग्स एंड नेकलेस है वो उस समय ज़्यादा फेमस था। आपको इस वाले जो इमेज है वहाँ पर भी आपको दिखाई दे रहा है कि जो बैंगल्स है वो यहाँ कहाँ आपके हाथों में पहने हुए, आपके आ, गले में आप देख सकते हैं, आप जो है यहाँ पर आपके इयरिंग्स वगैरह देख सकते हैं। सो कहीं ना कहीं मेन और वुमेन दोनों उस टाइम पीरियड में ऑर्नामेंट्स है उसका यूज करते थे। Then the women use kajal for their eye and paint their lips as they do even today. यानी उस टाइम पीरियड्स के भी जो महिलाएँ थी वो काजल का यूज़ करते थे। अभी भी जैसे जो गर्ल्स हैं वो काजल लगाते हैं अपने आईज पे, देन वो पेंट करते थे किसको, अपने जो लिप्स है, यानी जो हम लिपस्टिक की बात करते हैं अभी के दौर में जब जिसको लिपस्टिक बोलते हैं, तो उस टाइम पीरियड में भी काजल और जो लिपस्टिक है जो होठों को कलर करना है लिप्स को, वो उस समय भी किया जाता था। सो, यहाँ पर आपको जो इमेज है वो लेडीज वो दिखाई दे रहा है। सो, उस जगह का उस टाइम पीरियड का है। देन आपको यहाँ पर एक जो नेकलेस है वो दिखाई दे रहा है, ये जो मोहनजोदाड़ो में मिला हुआ जो नेकलेस है जो उस समय महिलाएँ उसको वेयर करती थी, उसको पहनती थी। Then did they know to write, उन्हें लिखने के बारे में पता था कि नहीं, वो लिखना पढ़ना जानते थे कि नहीं। So the people of the Indus civilization had developed a form of writing, यानी इनके पास एक जो डेवलप्ड फॉर्म है राइटिंग का वो था इनके पास। This was one of the world's earliest known scripts. Writing was in the form of brief inscription found mainly on seal of different materials like clay, baked clay and statin. Means उस समय जो वहाँ उस टाइम पीरियड के जो आपके लोग थे, पीपल्स थे, वो जनरली राइटिंग जो है वो जानते थे, उनको लिखना पढ़ना आता था और एक जो डेवलप जो फॉर्म है राइटिंग का वो उनके पास था। आ, वो जो उस टाइम पीरियड के जो स्क्रिप्ट्स मिले हैं वो अभी तक, जैसा हमने पहले ही पता है आपको कि अभी तक कोई उसको स्टडी नहीं कर पाया है, उसको पढ़ नहीं पाया है, समझ नहीं पाया है कि जो लिखा हुआ है वो क्या चीज़ है, वो किसके क्या बता रहा है। सो, उस समय जनरली जो स्क्रिप्ट है वो जो डिफरेंट जो सील्स है जो आपके, चाहे वो क्ले से या फिर बैक क्ले से या फिर स्टैटिज है, जो आपके क्या होता है स्टैटिज मीन्स तो that is a soap stone, यानी आपका जो एक स्टोन होता है जो सोप जैसा हम जो देखते हैं तो उसी आकार का एक जो स्टोन होता है, तो उसमें भी आपको स्क्रिप्ट जो है वो लिखे हुए मिलते हैं। Then archaeologist reveal that the writing is usually from high to sorry from right to left.
Unfortunately the scripts has not been deciphered so far. यानी आपके आर्कियोलॉजिस्ट है वो जनरली आप देखें तो उसका जो राइटिंग है वो क्या होता है, राइट टू लेफ्ट होता था। हम लोग कैसा नोट करते हैं, आपका हम यहाँ से लिखते हुए जाते हैं, इधर से आप लिखना स्टार्ट किए, सो वो लोग आपके यह हमारा राइट साइड हो गया, तो यहाँ से वो लिखना स्टार्ट करते थे, उधर से नोट करते हुए वो आते थे, देन आपके वो आगे इधर आपके बढ़ते जाते थे। तो ये जो आपका राइट टू लेफ्ट, हम जो है लेफ्ट टू राइट स्टार्ट करते हैं, यानी हम यहाँ से लिखना स्टार्ट किए सोशल, सो हम लेफ्ट की ओर जाते जाते हैं, यानी वो जो है राइट टू लेफ्ट आते थे, यानी इधर राइट से स्टार्ट करते थे, हम लेफ्ट से स्टार्ट करते हुए, सॉरी हम इधर राइट से यहाँ से स्टार्ट करते हुए हम इस ओर जाते हैं। सो जैसे आपके जो उर्दू लैंग्वेज में होता है जो नोट करते हैं, तो उसी टाइप से उस टाइम पीरियड के भी आपके इंडस वैली के जो पीपल्स हैं वो राइटिंग फॉर्म का यूज़ करते थे। देन हम जो नेक्स्ट देखेंगे मेट्रोलॉजी की हम बात करते हैं, तो उस समय जो पीपल्स हैं वो किन जो टाइप के जो धातु मेटल्स हैं उनका यूज़ किया जाता था। So okay, thank you.